Hey everyone, welcome back to my YouTube channel Yoneek Classes. तो आज हम देखने वाले हैं बहुत ही अलग टॉपिक, क्योंकि जो टॉपिक आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ, आप सभी को बताने वाली हूँ, वो सभी के लिए है, चाहे वो स्कूलिंग में हो, जैसे कि टेंथ एंड ट्वेल्थ क्लास के लिए जो बोर्ड एग्ज़ाम देने वाले हैं, या फिर जो बच्चे एस ओ एस सी में देने वाले हैं एग्ज़ाम, या फिर कोई बड़े कॉम्पिटेटिव एग्ज़ाम देने वाला है उसके लिए। ठीक है, तो आखिरकार हमारा टॉपिक क्या है, how to concentrate for long hour, यानी कि हम कंसंट्रेशन कैसे करें ज़्यादा घंटों तक पढ़ने के लिए। सपोज uh, जैसे कि आप सभी पढ़ने बैठते हैं तो बहुत कम बच्चे ऐसे होंगे जो लगातार दो तीन घंटे पढ़ सके, क्योंकि काफ़ी के साथ क्या होता है कि आधे घंटे में ही एनर्जी ऐसा होता है कि डाउन हो गई है, अब पढ़ने का मन नहीं कर रहा है, मूड भी नहीं है, मन करता है कि ये टीवी देख लें, फ़ोन यूज़ कर लें और कुछ खा लें, क्योंकि ऐसा बहुत होता है कि जब हम पढ़ने बैठते हैं तभी हमें भूख लगती है, बहुत बार होता है ऐसा। लेकिन भाई अब अगर हमें कुछ बड़ा अचीव करना है, अगर हमें कुछ बड़ा अचीव करना है तो उसके लिए ज़्यादा घंटों तक पढ़ना तो बहुत ज़रूरी है। चाहे आप किसी में भी, चाहे आप ड्यू में एडमिशन लेना चाहते हैं, सी यू सेट का एंट्रेंस टेस्ट दे रहे हैं, एस ओ एस सी में एडमिशन लेना चाहते हैं, टेंथ एंड ट्वेल्थ क्लास में अपने बहुत अच्छे मार्क्स लाना चाहते हैं, तो सभी के लिए जो वीडियो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसी टिप्स बताऊंगी जिससे कि आप सभी ज़्यादा टाइम तक पढ़ सकें अगर आप उनको फॉलो करते हैं तो। तो चलिए फटाफट से वे टिप्स देख लेते हैं क्या है। हाँ जी, तो देखते हैं। सबसे पहले यहाँ पे मैं आपको कुछ ऐसी टिप्स देने वाली हूँ जिससे कि आप बहुत टाइम तक पढ़ सकते हैं, मीन्स दो तीन घंटे तक तो लगातार आप पढ़ ही सकते हैं। तो सबसे पहले आपको जो भी मैं टिप्स दूंगी आज, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और अगर इनको आप फॉलो करेंगे ना तभी आप लगातार पढ़ सकते हैं। ऐसा तो नहीं है कि आप इन्हें फॉलो नहीं करेंगे तो आप लगातार पढ़ लेंगे, नहीं, क्योंकि ये जो टिप्स हैं ये मैं अपने एक्सपीरियंस से बता रही हूँ। मेरे साथ भी ऐसा होता है, इनफैक्ट सभी के साथ ऐसा होता है। जब बच्चा पढ़ने बैठता है, जब मैं पढ़ने बैठती थी पहले तो मेरे साथ भी ऐसा ही होता था कि नहीं पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है, आधे घंटे में ही बोर हो गए, ज़्यादा से ज़्यादा मन को मार मार कर एक घंटा पढ़ने बैठ गए और उसके बाद बस अब तो हो ही गया, यानी कि चाहे एग्ज़ाम हो चाहे कुछ भी हो, मन नहीं कर रहा है। तो ये सारी जो चीज़ें हैं, ये सारी जो चीज़ें आपके मन में नेगेटिव थॉट्स आते हैं कि अब मन नहीं कर रहा है या फिर मैं ज़्यादा ही पढ़ लूँगी तो पता नहीं क्या होगा, मेरे को थोड़ा सा फ्रेश माइंड भी करना चाहिए, ऐसा बहुत बार हो जाता है। तो ऐसे नेगेटिव थॉट्स को साइड में करके कुछ ये टिप्स जो आज मैं देने वाली हूँ ये आप सभी फॉलो करेंगे तो डेफिनेटली आप सभी ज़्यादा टाइम तक पढ़ सकते हैं। सो सबसे पहली है हमारी डेली स्टडी।
जैसा कि मैं कोई भी वीडियो अगर बनाती हूँ मोटिवेशन से रिलेटेड या फिर कोई भी टिप्स या फिर बेस्ट स्ट्रैटेजी से रिलेटेड, तो मैं यही कहती हूँ कि आपको डेली पढ़ना है, चाहे आप कुछ भी कीजिए। अगर आप डेली नहीं पढ़ते हैं तो सारी जो आपका आपने सोच रखे हैं, टारगेट सेट कर रखे हैं, वो सारा जो है दूर भागता चला जाएगा। यानी कि एक भी दिन आपको स्किप नहीं करना है, कैसे भी कीजिए लेकिन डेली पढ़िए। डेली पढ़ने का मतलब है आधा घंटा पढ़िए डेली या फिर एक घंटा पढ़िए, लेकिन आपकी ये हैबिट ज़रूर होनी चाहिए कि आप अपने पूरे दिन में से एक दो घंटा तो अपनी पढ़ाई को दे ही रहे हो डेली, चाहे कुछ भी हो रहा है, चाहे आपको कहीं घूमने जाना है या फिर आपको फ्रेंड्स के साथ कहीं जाना है, है ना, या फिर आपको स्कूल जाना है, ट्यूशन जाना है, कहीं पे भी, लेकिन आपको अपना जो पढ़ाई है उसको बिल्कुल सेट करके रखना है कि मेरे को डेली अपनी पढ़ाई को करना ही है, चाहे कुछ भी हो जाए। ठीक है, सेकंड टिप आपकी क्या है कि अपने आप को प्रिपेयर कीजिए, प्रिपेयर योरसेल्फ, यानी कि अपने आप को प्रिपेयर कीजिए पढ़ने के लिए। यानी कि अगर आप पहले ही अपने माइंड को प्रिपेयर कर लेते हैं, पढ़ाई करने से पहले आप प्रिपेयर कर लेते हैं कि हाँ मुझे आज पढ़ना है और मुझे काफ़ी टाइम तक पढ़ना है, यानी कि ऐसा नहीं है कि आज मैं आधे घंटे ही पढ़ूंगी और फिर उठ जाऊंगी, नहीं, आज मेरे को कम से कम दो घंटे लगातार पढ़ना ही है। अगर आप अपने माइंड को पहले ही प्रिपेयर कर लेंगे तो क्या होगा, आपके माइंड में जो भी नेगेटिव थॉट्स आते हैं कि नहीं आधे घंटे में ही आ, कैसे होगा, बहुत टाइम हो जाएगा, मैं बोर हो जाऊंगी, कैसे करूंगी मैं इतना सब, तो अगर आपके मन में ये सारी चीज़ें अगर आती हैं तो रियली आप ज़्यादा टाइम तक पढ़ नहीं सकते हैं। लेकिन अगर आप पहले से अपने माइंड को ये बना के चलेंगे कि नहीं मेरे को आज दो घंटे पढ़ना है कैसे भी करके, क्योंकि मेरे को अपने जो गोल हैं उनको अचीव करना है, तो आप डेफिनेटली पढ़ सकते हैं ज़्यादा टाइम तक। ठीक है, फिर आपकी नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट आपकी टिप है डेली टारगेट्स। डेली टारगेट्स का मतलब है time table. Simple time table अब ऐसे नहीं कि मैं सोने कितने बजे लेटूं और खाने कितने बजे बैठूं और खेलने कितने बजे, नो, ये टाइम टेबल नहीं। टाइम टेबल का मतलब होता है कि आपने पहले से प्रिपेयर किया हो अपने स्टडी का टाइम टेबल कि आपको आज हिस्ट्री में से ये जो चैप्टर है वो करना है, साइंस का ये चैप्टर आपको करना है, ठीक है, बायोलॉजी का आपको चैप्टर नाइन करना है। इस तरीके से सारा जो भी आप प्रिपेयर अपना करके चलते हैं उसको हम स्टडी का टाइम टेबल बोलते हैं। ठीक है, तो आपको अपना डेली टाइम टेबल बनाना है, डेली आपको अपने टारगेट सेट करने हैं कि हाँ आज मैंने चैप्टर जो टेन है उसको अच्छे से कंप्लीट कर लिया मैथ्स में, अब मेरे को जो चैप्टर इलेवन है उसको भी करना है, साथ ही साथ साइंस भी करनी है, एसएसटी भी करनी है। अगर आप ये सारी चीज़ें बनाकर चलते हैं तो डेफिनेटली आपका बहुत अच्छे से आप अपना अच्छे से कर सकते हैं, यानी कि ज़्यादा टाइम तक आप पढ़ सकते हैं। तो अपने मन में होना चाहिए, साथ ही साथ आपके डेली टारगेट्स होने चाहिए। अगर आपके पास टारगेट्स ही नहीं है कि मुझे आज के दिन क्या करना है तो फिर तो आप नहीं कर सकते, ठीक है। और जब पूरा दिन टारगेट क्या करोगे, टारगेट सेट करना है आपको सुबह उठकर, सुबह उठते ही थोड़े टाइम बाद जब आप पढ़ने के लिए बैठो उससे पहले टारगेट सेट कर लो, टाइम टेबल बना लो कि हाँ मुझे आज के दिन ये ये करना है, और फिर रात को उस टाइम टेबल पर राइट एंड क्रॉस लगाओ कि क्या-क्या चीज़ें आपने आज की और क्या-क्या चीज़ें आपने आज नहीं की। अगर आप ये करते हैं तो पक्का आप ज़्यादा टाइम तक पढ़ने बैठ सकते हैं, ठीक है भाई। फिर उसके बाद है प्रैक्टिस। अब ऐसा नहीं है कि मैं कह दूं कि आप एक दिन दो घंटे के लिए बैठ जाओगे स्टार्टिंग में, नहीं, ऐसा नहीं हो सकता कि आप स्टार्टिंग के दिन ही मेरी वीडियो को देखने के बाद, मोटिवेट होने के बाद और आज बैठे पढ़ने और आप दो घंटे बैठ जाएं, नहीं, ऐसा तो मुमकिन ही नहीं है। क्योंकि जब तक हमें किसी भी चीज़ की प्रैक्टिस नहीं होती है तब तक कुछ भी चीज़ पॉसिबल नहीं है। मीन्स जैसे कि अगर आपको डांस करना है तो उसके लिए भी आपको उसकी प्रैक्टिस होनी चाहिए। किसी फंक्शन में आपको परफॉर्म करना है तो हमें कितनी प्रैक्टिस की ज़रूरत होती है। फर्स्ट दिन तो हमें ऐसा नहीं होता ना, पहले दिन तो ऐसा नहीं है कि हम बिल्कुल बिल्कुल अच्छे से कर लेंगे और कुछ भी घबराएं नहीं या फिर हमसे सारे स्टेप्स बिल्कुल अच्छे से होंगे, नहीं, ऐसा तो नहीं हो सकता। तो प्रैक्टिस, जब तक आपकी प्रैक्टिस नहीं होगी, यानी कि मेरा कहने का मतलब ये है कि हो सकता है पहले दिन आप आधा ही घंटा पढ़ने बैठे या फिर आप पंद्रह मिनट ही पढ़ने बैठे, लेकिन कोई बात नहीं, अगर आप उसको डेली रूटीन में रखते हैं, इन टिप्स को फॉलो करते हैं अपने डेली रूटीन में स्टडी करते टाइम, और धीरे-धीरे क्या होगा, आप में इंक्रीमेंट आता चला जाएगा। यानी कि आप जब आधा घंटा बैठ रहे थे पढ़ने तो दो तीन दिन बाद आप एक घंटा पढ़ोगे, ठीक है, उसके बाद आप तीन घंटा पढ़ोगे, है ना, ऐसा प्रैक्टिस के थ्रू होगा। लेकिन अगर आप यही सोच के बैठे हैं कि स्टार्टिंग के दिन ही हम विदाउट कुछ करें और मन में बिठा ले कि भाई हाँ मैं तो दो घंटे बैठ जाऊंगा पढ़ने, और फिर आप आधे घंटे बाद उठ जाते हो और आपका मन निराश हो जाता है कि ये क्या हुआ, मैंने तो दो घंटे का रखा था, अब मैं आधा ही घंटे में उठ गया। तो आपको अपने मन को निराश नहीं करना है। जो भी आपके मन में नेगेटिव थिंकिंग आती है, नेगेटिव थॉट्स आते हैं, उनको साइड में करके और सोचना है कि नहीं, जब मैं नहीं कर सकती तो कौन कर सकता है, यानी कि मेरे को करके दिखाना है, प्रैक्टिस करोगे तभी होगा, ठीक है। नेक्स्ट फिर आपके पास है कुछ और टिप्स मेरे पास आप सभी के लिए। क्या है, आपका सही पोस्चर होना चाहिए, यानी कि जब भी आप पढ़ने बैठते हैं, चाहे आप स्टडी टेबल पर बैठे पढ़ने के लिए, चाहे आप अपने बेड पे पढ़ रहे हैं बैठ के, या फिर आप को किसी किसी का होता है कि वो फ्लोर पे बैठ के पढ़ता है, ज़मीन पे बैठ के पढ़ता है, हाँ जी, किसी किसी का ऐसा पोस्चर होता है। लेकिन यही ध्यान में रखते हुए पढ़ें कि जिस भी पोस्चर में आप बैठकर पढ़ रहे हैं आपका वो पोस्चर बिल्कुल सही होना चाहिए। ये नहीं है कि आप लेट कर पढ़ रहे हैं, क्योंकि काफ़ी बच्चों की हैबिट होती है लेट कर पढ़ने की, लेकिन जब आप लेट कर पढ़ेंगे तो आपको धीरे धीरे नींद आनी स्टार्ट हो जाएगी। तो कुछ ऐसा करना है जिससे कि आपका पढ़ाई में मन लग सके। ऐसा ना हो कि आप इस तरीके से बैठे हैं कि आपका पढ़ाई में मन ही ना लगे और आप उससे दूर भागे चले जाएं, ठीक है। तो इस तरीके से बैठ के पढ़ना है कि आपका पढ़ाई में मन लगे, नींद ना आए, ठीक है। दूसरी फिर आपके पास आ जाता है कि जब भी आप स्टडी कर रही हैं तो आपको स्टडी कब करनी है, जब आपका जो मूड है वो क्या होगा, फ्रेश हो। यानी कि ऐसा होता है भाई, सभी के साथ होता है, कुछ ना कुछ दिन में कुछ ना कुछ खराब जो है वो हो जाता है। कभी ना कभी ऐसा होता है कि कुछ ना कुछ मुश्किल हो जाती है, कुछ ऐसा होता है कि भाई अंदर से गिल्टी फील हो रहा है, या फिर हमसे कुछ गलती हो गई और मम्मी पापा ने हमें कभी डांट दिया या फिर बड़े बहन भाई ने डांट दिया, तो ऐसा होता है कि हाँ भाई मूड बिल्कुल ख़राब सा हो गया है। उस टाइम पे ये होता है कि कुछ भी ना करो। तो आप जब पढ़ने बैठो तो आप ये कोशिश करो कि आपका जो मूड है वो फ्रेश हो, यानी कि जब आपका मूड फ्रेश होता है तभी आपको पढ़ने बैठना चाहिए, ताकि आप ज़्यादा टाइम तक बैठ सके पढ़ने के लिए। क्योंकि जब आपका मन उदास होता है तब तकरीबन यही होता है कि हमसे हमारा जो माइंड है वो किसी भी काम को करने के लिए रेडी नहीं होता है। इसलिए सबसे पहले अपने मूड को फ्रेश कीजिए किसी भी तरीके से। कहते हैं ना कि हम माइंड फ्रेश कर रहे हैं अपना, बहुत लोग कहते हैं कि दस मिनट पढ़े और फिर कहते हैं कि अभी मैं ना गाने सुनूंगी और माइंड फ्रेश कर लूँगी। तो ये चीज़ नहीं कह रही हूँ मैं कि दस मिनट पढ़ा और फिर गाने सुना तो इससे हमारा माइंड फ्रेश होगा। नो, मूड फ्रेश का मतलब क्या है कि थोड़ा बहुत पढ़ने के बाद टहल लो कहीं कहीं आसपास, ठीक है, ऊपर नीचे चले जाओ, छत पे चले जाओ घूमने, और सुबह सुबह उठ के पढ़ो, थोड़ा थोड़ा टहल लो, छत पे घूम लो और पेड़ पौधों को पानी दे दो। तो उससे क्या होता है, हमारा जो मन है वो थोड़ा सा अच्छा हो जाता है, फ्रेश हो जाता है, और फिर हमारे मन में एक एनर्जी आ जाती है कि हाँ हमारे पास पावर आ जाती है कि हाँ अब हम पढ़ सकते हैं। तो वो आप कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद फिर आपका नेक्स्ट है अवॉइड डिस्ट्रैक्शंस। ये सबसे मेन है। आपका क्या होना चाहिए, आपको जितनी भी आपकी डिस्ट्रैक्शंस हैं, चाहे बहुत बच्चों की टीवी से होती हैं, बहुत बच्चों का गेम से होता है, वीडियो गेम्स, काफ़ी बच्चों का होता है कि फ्रेंड्स से गॉसिप कर लें, काफ़ी का होता है कि फ़ोन चला लें, इंस्टाग्राम पे रील्स देख लें। तो ये जितनी भी चीज़ें हैं इनको साइड में करना है हमें, यानी कि जो भी हमारी डिस्ट्रैक्शंस हैं उनको अवॉइड करना है। अवॉइड मीन्स जब आप पढ़ने बैठे तो आप अब क्या बोलें, अपने आप को बोले कि अभी मुझे जब मैं पढ़ रही हूँ तब मुझे फ़ोन उठा के नहीं देखना है, या फिर जब मैं पढ़ रही हूँ जब मुझे टीवी नहीं देखना है, या फिर आप अपनी फ्रेंड को बोल दें कि प्लीज़ मुझे अभी इस टाइम पे फ़ोन मत कीजिएगा क्योंकि मैं अभी पढ़ रही हूँ।
ठीक है। और अपनी फैमिली मेम्बर्स को बोल दे कि प्लीज़ ऐसा करना कि इस रूम में कोई मत आना या फिर मुझे कोई डिस्टर्ब मत करना क्योंकि अभी मुझे पढ़ना है। तो अगर आप इस तरीके से करते हैं तो आप बिल्कुल अच्छे से पढ़ सकते हैं काफ़ी टाइम तक। अ, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आप दो तीन घंटे पढ़ें, नहीं, आप उससे ज़्यादा भी पढ़ सकते हैं। अभी आपको यकीन नहीं होगा, लेकिन जैसे जैसे आप पढ़ेंगे ना वैसे वैसे होता जाएगा। And last is your teaching. Teaching बहुत इंपॉर्टेंट है, मेन है ये, बिल्कुल इसको स्टार कर लो, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप इसको करते हैं तो बिल्कुल अच्छे से आपने जो भी कुछ पढ़ा है ना वो आपका बहुत मस्त हो जाएगा, बिल्कुल सेट हो जाएगा माइंड में। कैसे? आप जो भी कुछ पढ़ते हैं, चाहे वो यूट्यूब से देखकर पढ़ें, चाहे आप वो बुक से रीड करके पढ़ते हैं, तो उसके बाद आपको टीचिंग करनी है। टीचिंग करने का मतलब एक्टिंग करनी है। एक्टिंग कैसे करनी है? बचपन में हम करते थे कि टीचर टीचर खेलते थे बचपन में, ऐसे ही अभी करना है। ऐसे मतलब टीचर टीचर अभी नहीं खेलना। टीचर टीचर खेलने का मतलब है कि जो भी आपने अभी पढ़ा है उसको ऐसा एज्यूम कीजिए कि मेरे आम-, सामने क्या है, बच्चे बैठे हैं और मुझे उन्हें पढ़ाना है, वही चीज़ जो आपने अभी पढ़ी है, ठीक है। या फिर मेरे पास मेरी कोई फ्रेंड बैठी है, बेस्ट फ्रेंड, जिसको मुझे कॉन्सेप्ट समझाना है। तो इससे क्या होगा, इससे जो आपने चीज़ पढ़ी है उसमें आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा और पूरे अच्छे तरीके से वो आपको समझ में आ जाएगा, आपके माइंड में वो सेट हो जाएगा। क्योंकि जब भी हम दूसरे लोग को पढ़ाते हैं तो उससे हमारा माइंड जो है वो बहुत अच्छे से उसमें बैठ जाता है, जो भी चीज़ हमने पढ़ी है। तो अगर आप इन सभी चीज़ों को करते हैं अपने, अ, स्टडी के टाइम अप्लाई, तो मैं पूरी तरीके से श्योरिटी करती हूँ, इसकी श्योरिटी देती हूँ कि आप हंड्रेड परसेंट ज़्यादा टाइम तक पढ़ सकते हैं, ज़्यादा घंटों तक आप हंड्रेड परसेंट पढ़ सकते हैं। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स में, और साथ ही साथ क्या करेंगे, न्यू है तो सब्सक्राइब कर लेंगे और साइड में जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन आपके पास आती रहेगी। और एक छोटू सा काम तो कर ही सकते हैं, अब मैंने इतनी अच्छी टिप्स दी हैं आप सभी को, तो मुझे कमेंट करके तो बता ही सकते हैं कि कैसी लगी। साथ ही साथ आप इन्हें फॉलो करोगे या नहीं, या फिर फॉलो करते हुए आ रहे हो या फिर नहीं, ठीक है। तो ये जो भी बातें हैं आप मुझे शेयर कर सकते हैं कमेंट बॉक्स में। सो, मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ। Thank you so much for watching this video.